दोस्तो आज है हमारे पास TP-Link का Access Point इसे हम Point-to-Point के लिए यूज करते हैं इसका Modern Number है CPE210 इसमें यहां Ground दिया हुआ है यहां है LAN Port POE वाला इसके आगे मिलेगा आपको Reset का Option अब हम इसके Connection Adapter के साथ में करते हैं यह हमारे पास Adapter जो है 24V 0.5A का इसमें दो Port है एक POE का एक LAN का तो हमें लगाना है इसमें POE वाले में LAN को ठीक है यह लगाने के बाद इसके दूसरे छोर को हमें इस Access Point में लगा देना है ठीक है यह भी लगा दिया इसके बाद इसमें Power On हो जाएगी और थोड़ी देन में इसमें Signal की जो लाइटे है वो भी On हो जाएगी अब हमें करना क्या है PC से एक LAN केबल लगाने जी है और इस LAN केबल को इस POE अड़ेप्टर में लगा देना है अब connection पूरा हो चुका है मोर वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें